बुडिया तुने बहुत माला जपली अब तेरे ये जो माला है न वो मैं जपूँगी समझी नहीं समझी तो मैं तुझे समझाती हूँ देख तुने इस घर में बहुत राज कर लिया अब तेरा इस घर से जाने का समय आ गया है अब तेरे हाथ में ये माला नहीं कटोरा अच्छा लगेगा तु किसी मंदिर में जाके ना हाथ में कटोरा लेकि भीक मांगना समझी अब तेरे हाथ में ये माला नहीं भीक कटोरा अच्छा लगेगा गुलाबो चल जल्दी से मेरे लिए खाना बना के लिए क्या बोज और की भूक लगी है और मुझे जरूरी काम से शेहर जाना है आज खाना नहीं बनेगा जी मगर क्यों गुलाबो मेरे तबीय सुवे से ठीक नहीं है जी एक तो हलका हलका सा बुखार है और साथ में न सिर में दर्द भी है गुलाबो तुझे डाक्टर को दिखाना चाहिए था ना ऐसे कामों में लापरवाई नहीं बरतनी चाहिए मैं डॉक्टर के पास गई थी जी फिर डॉक्टर ने क्या का कोई दवाई दी या नहीं डॉक्टर ने तीन चाहर टेस्ट की है जी और काई की शाम तक रिपोर्ट आएगी उसके बाद ये पता चलेगा कि मुझे बिमारी क्या है और वैसे आपको एक बात बताऊं जी मैं मरूं या जीूं आपको ना मेरी कोई भी परवा नहीं है गुलाबो तु ये क्या बकवास कर रही है मैं बिल्कुल ठीक बोल रही हूं जी आपको पता भी है कि आपकी मा को क्या बिमारी है मा को क्या बिमारी होगी मा तो बिल्कुल ठीक है ना मा ठीक नहीं है जी मा को टीवी की बिमारी है टीवी की समझे आप गुलाबो तु ये क्या बकवास कर रही है मैं बकवास नहीं कर रही जी मैं सच बोल रही हूँ आपकी मा को टीवी की बिमारी है और आपको पता है जी ये जो टीवी की बिमारी होती है न ये छूट की बिमारी होती है ये बिमारी मुझे, आपको और यहां तक की बच्चों को भी लग सकती है गुलाबो मैं मा को अभी ओस्पिटल लेके जाता हूँ आपका दिमाग खराब है जी, जो उस बुढ़िया को आप डोक्टर के पास इलाज के लिए लेके जाओगे उस बुढ़िया पे इतने पैसे खर्च करने की कोई जूरत नहीं है समझें चुपचापू से घर से निकाल दो बस गुलाबो तुमारा दिमाग खराब हो गया क्या तुम मेरी माँ को घर से निकालने की बात कर रही है अरे वो मेरी माँ है माँ तो फिठ ठीक है जी, आप रहो अपने माँ के पास और मैं चली अपनी माँ के पास माई के हमेशा के लिए अरे गुलाबो क्यों दिमाग की दई कर रही है तू अरे कुछ तो समझ वो मेरी मा है मैं उसे घर से निकाल दू मैं सही बोल दियू जी इस घर में या तो वो बुड़िया रेगी या फिर मैं ये फैसला आपको करना है क्या आपको मा चाहिए या पतनी गुलाबो तू समझ क्यों नहीं रही मा इस उमर में कहां जाएगी उसका हमारे सिवा है कौन मुझे नहीं पता जी कहां जाएगी बस वो बुड़िया ना इस घर में नहीं रहेगी वरना मैं चली गुलाबो ये तू क्या कर रही है तुझे पता है ना मैं तेरे बगेर नहीं रह सकता नहीं रह सकते न तो बस फिर फैसला हो गया आप अपनी मा को ना इस घर से निकालोगे समझे आप मगर मा जाएगी कहा मेरे पास एक आइडिया है अगर आप कहो तो बताऊं चल बता सुना जी आप मा को ना इस शहर से दूर किसी दूसरे शहर में ना किसी मंदिन में जाके छोड़ाना वहां मा भगवान के पास रहेगी और साथ में भीक मांग कर खाने को भी मिल जाएगा अरे वा गुलाबो क्या जवर्दस दिमाग पाया है तुने वैसे इस नेका में अब देरी नहीं होने चीए तू यू कर फटा फट मा के लिए गठरी त्यार कर मैं उसे बिना विलंब किये शहर छोड़ याता हूँ जल्दी कर जल्दी आप कितने अच्छे हो जी मा क्यों अपने बूड़े हातों को कष्ट दे रही है तूँ चल मैं तुझे हरिद्वार गंगा सनान के लिए लेके चलता हूँ हाँ हाँ जी मा को गंगा सनान के लिए ले जाए बगर थोड़े जल्दी करो जी कहीं ट्रेन निकल न आ जाए ये लो जी मा प्रेन निकल जाएगी थोड़ इसे आ जा सास का गया राज अब आया बहु का जमाना अपने माबापी का तू दिल न दुखा दिल न दुखा नमस्कार प्रिए दर्शको हमें सास को मा के समान ही दरजा देना चाहिए और हमें मा का दिल कभी भी नहीं दुखाना चाहिए और भाईajo बेनो मैं आपको एक जरूरी संदेश देना चाहूँगा कि टीबी की बिमारी, छूत की बिमारी नहीं है यह बिमारी छूने से नहीं फैलती और टीबी का इलाज बिलकुल पूरी तरह संबव है इस वीडियो में मैंने जो अपनी मा के साथ किया वो आप कभी भी किसी के साथ ना करें और अगर आप सब को हमारा वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा कोमेंट कीजिएगा और हाँ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी मत भूलिएगा धन्यवाद